दोस्तों, हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारे जितने केंद्रीय कर्मचारी हैं, पेंशनर हैं, अधिकारी हैं, उनके लिए हैं। जी हाँ दोस्तों, कोविड नाइन्टीन के चलते हुए हमारे जो कर्मचारी हैं, महँगाई भत्ता का जो इंतज़ार कर रहे थे काफ़ी टाइम से, अब उनका इंतज़ार ख़त्म होने जा रहा है। मैं सरकार ने जो महँगाई भत्ता यानी कि जो डीए और डीआर को लेकर सरकार ने उनका रास्ता साफ कर दिया है। हम आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने जा रहे हैं, तो जुड़े रहिए हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए एक अच्छी खबर यह है कि जो महँगाई भत्ते से जुड़ी हुई खबर है वे कर्मचारियों के लिए बहुत ही अहम है। इस साल देश के लाखों केंद्रीय कर्मचारियों को महँगाई भत्ते का इंतजार है। यदि सब कुछ ठीक रहा तो उनको जो केंद्रीय कर्मचारी हैं, पेंशनर है, जल्द ही महँगाई भत्ता यानी कि जो डीए है उनको जल्द ही मिलेगा, सरकार ने ऐलान कर दिया है। इस संबंध में जो ताज़ा खबर यह है कि जो लेबर ऑफिस ने जुलाई 2020 से दिसंबर 2020 तक के एसआईसीपीआई के आंकड़े जारी कर दिए गए हैं और इससे सेंट्रल कर्मचारियों के डीए में चार प्रतिशत इजाफा होना तय है। सिटीजन ब्रदरहुड के अध्यक्ष हरिशंकर तिवारी के अनुसार जून 2021 तक डीए बढ़कर 30 से 32 परसेंट जो है उसका फ़ायदा होगा और इससे केंद्रीय कर्मचारी के महँगाई भत्ते में 15 प्रतिशत का आपको फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा। वर्तमान में जो केंद्रीय कर्मचारी हैं, हमारे अधिकारी हैं, उनका जो 17 प्रतिशत डीए हैं जो 2019 में बढ़कर 21 प्रतिशत हो गए हैं, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते हुए सरकार ने बढ़ोतरी को जून 2021 तक रोक दिया गया था। केंद्र सरकार समय समय पर महँगाई भत्ते पर रिवीजन करते हैं और इसका जो कैलकुलेशन बेसिक पे को आधार मानकर प्रतिशत में होता है। और अभी केंद्रीय कर्मचारी हैं, पेंशनर हैं, उनका जो डीए अलग-अलग है। महँगाई भत्ता पूरी जो टैक्स टेबल होता है, वही हाउस रेंट जो अकाउंट भी कर्मचारियों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। डीए का कैलकुलेशन बेसिक सैलरी के प्रतिशत के आधार पर होता है। महँगाई भत्ता केंद्रीय कर्मचारी के कर्मचारी हैं, उनको जो महँगाई भत्ता को ध्यान में रखते हुए सरकार ने उनके खर्चों को सहन करने में मदद करने के लिए दिया जाता है और यह वर्ष में दो बार घोषित किया जाता है। जैसे कि दोस्तों आप सब जानते हैं, जो हमारी पहली किस्त आती है जनवरी से जून तक और जो दूसरी किस्त आती है जुलाई से दिसंबर तक दिया जाता है, जिसे एच आर ए के साथ जोड़ा जाता है। हालाँकि कोविड नाइन्टीन के चलते हुए जो महँगाई भत्ता है, फ़िलहाल हमारे कर्मचारी हैं, पेंशनर हैं, उनको नहीं दिया जाता। लेकिन सरकारी कर्मचारी को 2021 में जो महँगाई भत्ता मिलने की जो उम्मीद है, वो साफ़ दिखाई दे रही है। जनवरी 2021 में महँगाई भत्ता चार प्रतिशत बढ़ने की उम्मीद है और इससे जो हमारे देश भर के लगभग 1.5 यानी कि डेढ़ करोड़ कर्मचारी हैं, जो केंद्रीय कर्मचारी हैं, पेंशनर हैं, उनको इसका लाभ मिलेगा। वर्तमान में जुलाई 2020 से सात प्रतिशत महँगाई भत्ता तय था, लेकिन अब इसका जो भुगतान नहीं किया जा रहा। हर महीने मुद्रास्फीति के औसत पर केंद्रीय श्रम मंत्रालय द्वारा एक सूचकांक जारी किया जाता है। उसी के आधार पर जनवरी और जुलाई के महीनों में केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनरों के महँगाई भत्ता निर्धारित है और यह भत्ता पिछले 12 महीनों के औद्योगिक श्रमों के जो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर तय किया गया है और इसके आधार पर पिछले 12 महीनों के औसत पर गणना की जाती है। हरीश शंकर तिवारी अध्यक्ष जो नागरिक ब्रदरहुड और जो पूर्व राष्ट्रपति ए जी ब्रदरहुड प्रयागराज का कहना है कि नवंबर 2020 उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जारी किया गया है। यदि दिसंबर में जो महीना है उसके लिए सूचकांक में कोई वृद्धि या कमी नहीं है तो 12 महीने का जो औसत सूचकांक 335.25 होगा और इस आधार पर 1 जनवरी 2021 से कुल 28 प्रतिशत महँगाई भत्ता दिया जाता है, जबकि इससे पहले जुलाई 2020 से 24 प्रतिशत महँगाई भत्ता दे है। ऐसी स्थिति में यह कहा जाता है कि अब 1 जनवरी 2021 से शुद्ध महँगाई भत्ता 4 प्रतिशत तय किया जाएगा। इससे पहले जो सात प्रतिशत महँगाई भत्ता था, तो दोस्तों इसमें सात प्रतिशत जो महँगाई भत्ता था, अब चार प्रतिशत और जुड़ने के बाद जो आपका महँगाई भत्ता होगा वो ग्यारह प्रतिशत आपको महँगाई भत्ता मिलेगा। हालाँकि एक जनवरी 2020 से 30 जून तक जो है उसका एरियर नहीं दिया जाएगा। हरिशंकर जो तिवारी ने कहा है कि सात प्रतिशत महँगाई भत्ते का भुगतान पहले ही किया जा चुका है और इसमें एक जनवरी 2020 से चार प्रतिशत और एक जुलाई दो हज़ार जो बीस है उसमें तीन प्रतिशत शामिल है। यानी कि जो जनवरी में चार प्रतिशत और जुलाई में तीन प्रतिशत होने के बाद जो हमारा 2020 में कर्मचारियों का महँगाई भत्ता है वो सात प्रतिशत हुआ है। जनवरी 2021 में जो संभावित चार प्रतिशत की वृद्धि होगी, जबकि 2021 में जो किस्तें हैं सात प्रतिशत और चार प्रतिशत मिलने पर जो आपका मुद्रास्फीति है उसके अनुसार दोस्तों आपका महँगाई भत्ता ग्यारह प्रतिशत आपको मिलने की उम्मीद दिखाई दे रही है। सीपीआईडब्ल्यू इंडेक्स में क्या कहा गया है सरकार ने, तो इसमें देखिए आपका जो सीपीआई इंडेक्स है उसके अनुसार भी हम आपको बताते हैं। कर्मचारी के वेतन और डीए का अनुमान इस सीपीआई जो आईडब्ल्यू है उस पर आधारित होता है, जैसे कि आप सब जानते हैं, और इसी के आधार वर्ष में जो परिवर्तन किया जाता है तो यह सीधे महँगाई भत्ते को प्रभावित करता है। सीपीआईडब्ल्यू इंडेक्स है जो उसका जो आधार वर्ष बदलने से निजी क्षेत्र के कर्मचारियों को न्यूनतम वेतन भी बढ़ेगा।
दोस्तों, सरकार इस उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार वर्ष में बदलाव करती है और उपभोक्ता मूल्य सूचकांक एक महत्वपूर्ण जो मापदंड होता है, इसका उपयोग वस्तुओं और सेवा हैं उनके औसत मूल्य को मापने के लिए किया गया है। वस्तुओं और सेवाओं के लिए एक जो मानक समूह की औसत कीमत है उसकी गणना करके इसकी गणना की जाती है और इसका उपयोग जो हमारी इकोनॉमी है, अर्थव्यवस्था है, उसमें खुदरा मुद्रास्फीति का आंकलन करने और कर्मचारी के जो डीए है यानी कि महँगाई भत्ते की गणना करने के लिए भी किया जाता है। केंद्रीय कर्मचारी को भविष्य में अच्छा विशेष महँगाई भत्ता मिल सकता है। सरकार ने आधार वर्ष में बदलाव किया है, जो आपका डीए इंक्रीमेंट होना है, इस बदलाव को सीधा फायदा देश के 48 लाख केंद्रीय कर्मचारी को होगा। 2016 के नए आधार वर्ष को औद्योगिक श्रमिकों के लिए सितंबर 2020 से लागू किया गया है। डीए की जो गणना पुराने जो हमारे सूचकांक को 2.88 से गुना करने और जो पुराने सूचकांक में परिवर्तन करने की की गई है। और यह महँगाई भत्ता जो केंद्रीय सरकार के कर्मचारी और पेंशनरों को जो कर्मचारी हैं और इसके साथ ही साथ जो यूपी सहित विभिन्न राज्यों के पेंशनरों को इसका लाभ दिया जाएगा। हरिशंकर कहते हैं कि आधार वर्ष 2021 की तरह ही अगर 2000 सितंबर 2020 के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आठ अंकों की कमी हुई तो महँगाई भत्ता पाँच प्रतिशत दे तय होगा और यदि मुद्रास्फीति तीन प्रतिशत बढ़ी तो जो आपका मूल्य सूचकांक है वो 24 अंकों की वृद्धि किया जाएगा। दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते हैं, कोविड नाइन्टीन के चलते हुए केंद्र सरकार ने महँगाई भत्ते में चार प्रतिशत की वृद्धि की थी और जबकि महँगाई राहत यानी कि डीआर है उसको बहाल करने का भी फैसला लिया था। जो हमारे केंद्रीय कर्मचारी हैं, पेंशनर हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर निकलकर सामने आई थी। सरकार की जो ताज़ा घोषणा से केंद्र सरकार के 48 लाख जो हमारे श्रमिक हैं और पैंसठ लाख जो पेंशन भोगियों को इसका जो सीधा लाभ होगा। डीए में बढ़ोतरी और डीआर में बहाली जो जनवरी से होगी। रिपोर्ट के अनुसार जो सरकार ने महँगाई भत्ते में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की है, जिसका परिणाम स्वरूप केंद्र सरकार के कर्मचारियों के वेतन में वृद्धि होगी। सरकार द्वारा जो न्यूनतम बढ़ोतरी से मौजूदा सत्रह प्रतिशत जो डीए बढ़कर आपका जो होगा वो इक्कीस प्रतिशत हो जाएगा। हालाँकि तारीख के बारे में एक जो अधिकारी है उसकी घोषणा बढ़ोतरी लागू की जाएगी और अभी तक प्राप्त नहीं हुई है। केंद्रीय मंत्री ने मार्च 2020 में केंद्रीय कर्मचारी के महँगाई भत्ते हैं उनकी जो अतिरिक्त किस्त है वो जारी करने और 1 जनवरी 2020 से पेंशन भोगियों को जो डीआर है यानी कि महँगाई राहत है वो देने की मंजूरी की है। वित्त मंत्रालय ने तभी सूचित किया था कि मूल्यवृद्धि की भरपाई के लिए बेसिक पे और पेंशन की मौजूदा जो दर है सत्रह प्रतिशत की तुलना में चार प्रतिशत की वृद्धि होगी। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 1 जनवरी 2020 से सेवानिवृत्ति पेंशनरों को डीआर यानी कि जो महँगाई राहत है वो जारी करने की मंजूरी दी है।
तो।
दोस्तों, ये थी आज की हमारी लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको ये अच्छी लगी होगी। दोस्तों, ये अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।